हेलो एवरीवन, आज मैंने बनाए हैं ये Ghee ke diye और इन Ghee ke diye को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। कोई भी इसे बहुत ही आसानी से बनाकर तैयार कर सकता है और रोज़ की जो पूजा का रूटीन होता है उसे बहुत ही आसान बना देता है ये। साथ साथ आने वाले फेस्टिवल में भी इसे आप बना के रख सकते हैं, काफ़ी सारे फेस्टिवल आने वाले हैं। तो इस तरीके से आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। साथ में ये बताने वाली हूँ मैं आपको कि मार्केट में जो Ghee ke diye मिलते हैं वो किस तरीके से बनाए जाते हैं ताकि वो आप उसे बिना फ्रिज में रखे भी स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से ये दिए मैंने बनाए हैं। तो चलिए देखते हैं रेसिपी। और इन Ghee ke diyoं को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगी बाती। तो बाती बनाने के लिए यहाँ पर आप रुई ले सकते हैं या फिर रेडीमेड जो मार्केट वाली बाती आती है वो ले सकते हैं। तो रुई से आप इस तरीके से जैसे मैं बना रही हूँ बिल्कुल इस तरीके से आप तैयार कर सकते हैं। अगर आप मार्केट वाला यूज़ नहीं करना चाहते तो यहाँ पर आप थोड़ा सा पानी लगा के हाथ में और इस तरीके से फोल्ड करके रुई को आप इसे बना सकते हैं, जैसे मैंने बनाया है वीडियो में आप देख सकते हैं। और अगर आप चाहें तो इसमें दूध का भी यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोग दूध से भी बनाते हैं, लेकिन दूध वाली जो बाती बनी होती है उसमें थोड़ी महक आ जाती है और ज़्यादा दिन तक आप उसे स्टोर नहीं कर सकते। तो आप चाहें तो इसे इस तरीके से पानी से बना सकते हैं। अगर आप मार्केट जैसा बिल्कुल सेम बनाना चाहते हैं तो यहाँ पर कोई भी आपके पास चंदन का जो टीका होता है गीला वाला, वो इसमें आप थोड़ा सा लगा सकते हैं इस तरीके से बनाकर, और हाथों उंगलियों पे इस तरीके से लगाकर आप रेडीमेड जैसे मार्केट वाला होता है बिल्कुल उस तरीके से आप ये बाती तैयार कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने ये बिल्कुल मार्केट जैसा ही बना दिया है। और उसके बाद जो इसका नीचे का पोर्शन होता है उसे हम थोड़ा सा फैला देंगे, जिससे कि ये प्लेट में अच्छे से हम इसे खड़ा कर पाएँ, बाती अच्छे से खड़ी हो जाए। क्योंकि हम जब इसे इसमें हम और भी चीज़ें यूज़ करेंगे तो बाती गिरनी नहीं चाहिए, खड़ी रहनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए जो रेडीमेड है वो इस तरीके से हमें स्ट्रेच कर देना है नीचे का पोर्शन, ताकि ये अच्छे से प्लेट में खड़ी हो जाए। तो सभी बाती को मैं इस तरीके से कर देती हूँ। थोड़ी मैं रुई से बना लेती हूँ और थोड़ी यहाँ पर मैं मार्केट वाली ले लेती हूँ। तो देखिए इस तरीके से सभी को पहले तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने कुछ रुई से बना ली है, कुछ रेडीमेड वाली ले ली है, पानी का यूज़ कर रही हूँ मैं, और इस तरीके से बनाकर इसे तैयार करना है। तो काफ़ी सारी यहाँ पर मैंने बाती बना ली है, काफ़ी सारी रेडीमेड भी ले ली है। तो देखिए एक प्लेट इस तरीके से मैंने रख ली है और बाती सारी इस तरीके से खड़ी होनी चाहिए। अगर नहीं खड़ी हो रही तो आप नीचे का पोर्शन थोड़ा सा आप स्ट्रेच कर देंगे, फैला देंगे तो इस तरीके से बाती खड़ी हो जाएगी। और इसके बाद चलते हैं आगे के प्रोसेस में। अब हम तैयार करते हैं घी। तो कपूर वाला घी हमें तैयार करना है, तो उसके लिए यहाँ पर मैंने ले ली है घी। एक कप घी लिया है मैंने एक बर्तन में। तो आप कोई भी साफ़ बर्तन अच्छे से ले सकते हैं जो भी आप पूजा के लिए यूज़ करते हैं। बाती बनाने के बाद यहाँ पर लेना है घी। तो यहाँ पर एक कप के करीब मैंने घी ले लिया है एक बर्तन में और इसे हमें करना है मेल्ट। तो यहाँ पर मैंने गाय का घी लिया है, आप कोई भी घी ले सकते हैं, भैंस का ले सकते हैं, जो भी आप यूज़ करते हैं वो घी ले सकते हैं। तो यहाँ पर ये गाय का है इसलिए इसका कलर थोड़ा सा येलो सा लग रहा है। और सिर्फ हमें मेल्ट करना है। जब घी हमारी मेल्ट हो जाएगी तो हम गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और देखिए घी हमारी मेल्ट हो गई है।
और इसमें ऐड करना है खुशबू के लिए हम इसमें डाल रहे हैं कपूर। तो यहाँ पर मैं देसी कपूर का यूज़ करूँगी। आपके पास जो भी कपूर है, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने देसी कपूर ले लिए हैं और कपूर को थोड़ा सा क्रश करके इस तरीके से डाल देंगे ताकि जो ये घी गर्म है इसमें कपूर बहुत अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो कपूर आसानी से मिक्स हो जाता है गर्म घी में। तो इस तरीके से क्रश करके मैं इसमें डाल देती हूँ। तो पाँच से छः छोटे छोटे टुकड़े मैंने लिए हैं, जिससे कि हम जब दिया जलाएँ तो इसकी भी खुशबू आएगी कपूर की बहुत अच्छे से। तो ये देखिए मैंने इसे क्रश कर लिया है और इसमें डाल दिया है और अच्छे से इसे स्पून से हम मिला देंगे जिससे कि कपूर घी के साथ पूरी तरीके से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर मैं इसे मिला देती हूँ और घी अभी भी हमारा गर्म है। तो यहाँ पर ये मैंने मिक्स कर दिया है स्पून की हेल्प से इसे। और अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। तो देखिए आप कपूर बहुत अच्छे से घी के साथ मेल्ट हो गया है, इसके टुकड़े अब नहीं रह गए हैं। इसके बाद यहाँ पर लेना है कोई मोल्ड। तो यहाँ पर मैंने ये सिलिकॉन का आइस ट्रे ले रखा है। अगर आप सिलिकॉन वाले आइस ट्रे में बनाते हैं तो ये बहुत आसानी से बाती जो है निकल जाती है घी वाली। अगर आप नॉर्मल आइस ट्रे में बनाते हैं तो उससे भी निकल जाता है, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है इसे निकालने में, क्योंकि ये सॉफ्ट होते हैं सिलिकॉन वाले तो बहुत आसानी से निकल जाते हैं। इसके बाद जो हमने ये बाती बनाई है वो इस तरीके से इसमें सेट कर देंगे जैसे मैं कर रही हूँ। तो छोटे छोटे खानों वाली जो आइस ट्रे होती है वो लेनी है, बहुत बड़े बड़े नहीं लेनी है, जिससे कि हम बहुत दिए जो है प्रॉपर उतने बने जितने हमें रोज़ पूजा करने के लिए ज़रूरत होती है। तो इस तरीके से मैंने इसे इसमें बाती को लगा दिया है। आप देख सकते हैं इस तरीके से लगाना है ताकि सारी बाती बिल्कुल प्रॉपर खड़ी रहे। तो यहाँ पर ये मैंने सभी को लगा लिया है, जितने भी आप लगाना चाहते हैं उतना लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने सिलिकॉन ट्रे में ये बाती लगा ली है। आप चाहें तो छोटी छोटी जो कटोरियाँ होती है भोग के लिए आप रखते हैं पूजा में, वो कटोरियों का भी यूज़ कर सकते हैं और आइस ट्रे वगैरह भी ले सकते हैं। और इस तरीके से मैंने हाफ में इसे लगा लिया है। तो पहले यहाँ पर मैं वो बाती बनाने वाली हूँ जो कि सिर्फ घी और कपूर से बनानी है और जिसे कि आप फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं। और इसके बाद मैं बनाऊँगी कैंडल वाली बाती जो कि मार्केट में मिलती है, जो कि घी के साथ ही बनती है, लेकिन इसमें थोड़ी सी कैंडल डाली जाती है। तो इस तरीके से जो हमने घी तैयार करके रखा है कपूर वाला, हम डाल देंगे। तो जितनी भी ज़रूरत है आप इसमें डाल सकते हैं। तो एक में मैं एक चम्मच घी डाल रही हूँ इस तरीके से। तो यहाँ पर जितने भी हमने ये बाती लगाई है रुई वाली, सब में घी डाल देंगे इस तरीके से, जैसे मैं डाल रही हूँ स्पून की हेल्प से, जिससे कि आराम से इसमें चला भी जाएगा और फैलेगा भी नहीं। तो यहाँ पर जितने भी मैंने बाती लगाई थी घी वाली, सब में इस तरीके से घी ऐड कर दिया है। और ये देखिए इस तरीके से ये हमारी घी वाली बाती बिल्कुल तैयार हो गई है, लेकिन अब ये जमी नहीं है, इसे हमें जमाना है। और इसके बाद हम तैयार करेंगे जो मार्केट में मिलती है बाती, वो कैसी होती है जिसे कि हम रूम टेम्परेचर पे स्टोर करके रख सकते हैं। तो उसमें थोड़ा सा मिलाया जाता है कैंडल। तो इस तरीके से कोई भी कैंडल ले सकते हैं जो भी आपके पास है, और ये कैंडल इसमें डाल देते हैं। तो थोड़ा सा छोटा सा टुकड़ा चाहिए कैंडल का, जिससे कि जो हमारी घी है कैंडल के साथ मिक्स हो जाए और वो भी कैंडल जैसी ही जमी रहे। अगर हम नॉर्मल घी वाली बनाते हैं तो वो गर्मियों के टाइम पे मेल्ट हो जाती है, लेकिन अगर हम कैंडल वाली बनाएंगे तो आप इस हम इसे रूम टेम्परेचर पे पूजा की जगह पे भी स्टोर करके रख सकते हैं।
तो देखिए यहाँ पर मैंने ये कैंडल डाल दिया है और इसके बाद हमें थोड़ा सा घी को गर्म करना है। तो मैं इसे गैस पे रख देती हूँ ताकि ये घी थोड़ी सी गर्म हो जाए और कैंडल मेल्ट हो जाए। तो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है, केवल घी गर्म हो जानी चाहिए हल्की सी। और इसके बाद देखिए कैंडल अपने आप इसमें मेल्ट हो गया है। और इसके बाद चलते हैं ये कैंडल वाली बाती बनाने के लिए। तो यहाँ पर मैंने दूसरा सिलिकॉन वाला मोल्ड ले लिया है और उसमें भी मैं बाती लगा लेती हूँ घी वाली। और अच्छे से पूरी कैंडल घी के साथ मेल्ट हो चुकी है और जो बची हुई बातियाँ हैं मैं इस तरीके से इसमें सेट कर देती हूँ। जैसे हमने घी के लिए की थी बिल्कुल सिंपल, उस तरीके से सेट करना है। तो हाफ मैं यहाँ पर मैं घी वाला बना ली, बना रही हूँ और हाफ यहाँ पर मैं कैंडल और घी वाला बना रही हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर ये अच्छे से मेल्ट हो चुकी है, कहीं भी इसमें पता नहीं लग रहा कि हमने इसमें कैंडल का यूज़ किया है। लेकिन जो मार्केट में बातें मिलती है उसमें कैंडल मिला ही होता है, उसके बिना वो जो कैंडल है वो बाती है वो रूम टेम्परेचर पे नहीं टिक सकती है, वो मेल्ट हो जाएगी। तो कैंडल उसमें ज़रूर से मिलाया जाता है। तो यहाँ पर जो हमने ये तैयार किया है घी कैंडल वाली, उसे मैंने डाल दिया है और अच्छे से फिल कर दिया है। अगर कोई भी बाती टेढ़ी हो गई है तो उसे आप ठीक कर सकते हैं इस टाइम पे। और इसके बाद इसे हमें एक घंटे के लिए रखना है फ्रिज में स्टोर करके, जिससे कि दोनों ट्रे में जो हमने घी वाली बाती लगाई है वो अच्छे से जम जाए। आप चाहें तो इसे नॉर्मल ऐसे भी छोड़ सकते हैं, लेकिन अगर फ्रिज में रखेंगे तो बहुत जल्दी जम जाती है और जल्दी तैयार हो जाती है। तो देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने केवल एक घंटे ही रखा है और दोनों बहुत अच्छे से जम गई है। जो हमने कैंडल वाली डाली थी वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड सी लग रही है जमी हुई, ये देख सकते हैं आप। और घी वाली थोड़ी सी मेल्टेड लग रही है, तो आप इसे फ्रिज में और भी रख सकते हैं अगर ज़्यादा मेल्ट है तो यहाँ पर। लेकिन ये तैयार हो गई है और इसे मैं निकाल कर दिखाती हूँ कि किस तरीके से तैयार हुई है ये। तो ये ग्रीन वाली हमने कैंडल वाली बनाई थी और ये कपूर और घी वाली है। तो ये देखिए घी वाली भी बहुत आराम से निकल जा रही है और इस तरीके से प्रॉपर इसका शेप आया है। तो एक टाइम पे पूजा में जितने हमें दिए की में घी की ज़रूरत होती है उतना ये एक बाती बन के तैयार हुई है। तो इसे और मैं दिखाती हूँ ये कैंडल वाली कैसी है। तो मैं दोनों को निकाल कर दिखा लेती हूँ। कैंडल वाली थोड़ी सी हार्ड हो गई है, ये देखिए, क्योंकि कैंडल डाली हमने। तो इस तरीके से आप इसे रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं, बिल्कुल मेल्ट नहीं होगी।
घी वाली बनाते हैं तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रखें तो कोई भी कंटेनर में आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं।
किसी भी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं। और घी वाली को आपको फ्रिज में ही रखना होगा क्योंकि घी वाली मेल्ट हो जाएगी और जो उसका शेप है वो पूरा बिगड़ जाएगा।
और डेली की जो पूजा होती है उस, उसमें ये बहुत ही आसान हो जाता है क्योंकि रोज़ रोज़ दिया बनाना टाइम लग जाता है उसमें।
तो दोनों को अलग अलग जगह पे स्टोर करना पड़ेगा।
तो फटाफट से आप एक कंटेनर से एक तरह से आप घी वाली बाती निकाल सकते हैं और दिया जल, जला सकते हैं।
अगर आप दोनों ही बनाते हैं, एक बनाते हैं तो आप इसे पूजा स्थान पे या फिर तो देखिए दोनों यहाँ पर हमारी ये बाती तैयार हो गई है। तो मार्केट में जो मिलती है वो कैंडल वाली ही मिलती है, जिससे कि वो मेल्ट नहीं होती। और यहाँ पर सारी बातियाँ बहुत ही आराम से निकल गई है मोल्ड से। अगर आप सिलिकॉन मोल्ड का यूज़ करते हैं तो बहुत ही आराम से ये निकल जाती है।
कोई भी फेस्टिवल आता है उसके लिए भी आप इसे पहले से तैयार करके रख सकते हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा टाइम लगता है दिया बनाने में।
और ये देखिए कितनी प्यारी लग रही है देखने में। तो इसे आप फ्रिज में स्टोर करके रखें, दोनों को रख सकते हैं या फिर केवल घी वाली को रख सकते हैं।
और कभी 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 काफ़ी सारे दिए एक साथ ही चाहिए होते हैं तो उस टाइम पे अगर अगर आप ये बाती बना के रख लेते हैं
तो मैं दिखाती हूँ कैसे जलती है ये। तो बहुत सारा जो काम है वो कम हो जाता है, टाइम भी कम लगता है, टाइम बचता है हमारा।
साथ में जो हमने ये बाती बनाई है, ये जो तरीका है, आप इसे आप अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी।
तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस तरीके से घी वाली बाती बनाकर रखिए, शेयर कर सकते हैं ताकि सभी लोग इस तरीके से बनाकर रखें पूजा करते समय, सभी का टाइम कम लगे और सबको ये पसंद भी आएगा। आप ज़रूर शेयर करें सबके साथ, मेरे साथ कमेंट करके भी शेयर करें कि इस तरीके से ये बाती वाली रेसिपी आपको कैसी लगी। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ और नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।